दोस्तों welcome back to my channel. आज के हमारे इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सीखेंगे गोडॉक्स का AD200 Pro light के साथ में हम गोडॉक्स का x1 trigger किस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं और हमें Godox ad200pro के साथ में क्या-क्या एसेसरीज हमें कंपनी देता है। तो इसका अनबॉक्सिंग हम कर लेते हैं। हम गोडॉक्स का x1 trigger का भी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इन दोनों की कनेक्टिविटी समझ लेते हैं। इन दोनों की कनेक्टिविटी इस तरह से समझेंगे आप कि भैया आप गोडॉक्स का कोई सा भी लाइट, कोई सा भी फ्लैश हो, आसानी से कनेक्ट कर पाएंगे। उसमें इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपके पास x1 trigger होगा तो ही ये सेटिंग अप्लाई होगा, x2 trigger होगा या एक्स प्रो ट्रिगर भी होगा तो आप आसानी से कर लेंगे। आपके Godox ad200 नहीं आपके पास तो गोडॉक्स का कोई अदर फ्लैश भी है तो आप आसानी से उसको कनेक्ट कर लेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त विजय बड़ोलिया, आप देख रहे हैं Ajay Mds Photography channel. तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले इसे अब हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने से पहले हम इसके जो है फीचर्स देख लेते हैं कि भैया इसमें क्या-क्या हमें कंपनी देती है, क्योंकि इसके बॉक्स पे जो है इसकी सारी जो खूबियां हैं वो सारी लिखी हुई है। तो यहाँ पर हमें इसको दिखता है कि अभी ad200pro है, पॉकेट फ्लश है। पॉकेट फ्लश का मतलब होता है कि यह कैमरे पर यूज़ नहीं होगी, इसको ट्रिगर के साथ में कनेक्ट करके हम यूज़ कर सकते हैं। तो इसके साथ में जो एसेसरीज आती है, इन एसेसरीज को आप अलग से ख़रीद कर आप आपके इसमें फ्लश के साथ में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ट्रिगर आप इसमें मैंने बताया है कि x1 trigger है, x2 trigger है, एक्स प्रो ट्रिगर है, ये तीनों ट्रिगर इसमें सपोर्ट करते हैं। तो इन तीनों ट्रिगर में से आप कोई सा भी खरीद सकते हैं। इसके अलावा इसमें कलर जेल भी मिलते हैं, तो आप एक्स्ट्रा ये किट भी यूज़ कर सकते हैं। कलर जेल में इसमें राउंड शेप में है तो राउंड शेप का हेड एक और अलग से आता है, वो भी आप खरीद कर राउंड शेप के जेल्स भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें सॉफ्ट बॉक्स का आता है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें ग्रिड आती है, ग्रिड भी आप लगाकर यूज़ कर सकते हैं। उसी तरह से इसका एक चौकट जो हेड है उसके लिए भी ये जेल आते हैं, इसको आप भी अलग से खरीद के यूज़ कर सकते हैं। और इसमें सॉफ्ट बॉक्स ये आते हैं। तो कुछ इस तरह की एसेसरीज जो है आप इसके साथ में यूज़ कर सकते हैं। और इसको हम पलटते हैं तो इसमें हमें दिखता है यस, इसके जो हैं सारे फीचर्स वो यहाँ पर हमें मिलेंगे। इसमें हमें सबसे पहले फीचर्स जो है वो हम देख लेते हैं कि हमें जी एन नंबर जो है वो 60 का मिल रहा है और जी एन नंबर जो है हमें 52 का मिल रहा है। तो इन दो जी एन नंबर का फ़र्क ये है कि इसके साथ में जो है हमें दो हेड मिलेंगे अंदर। हम जब इसका अनबॉक्स करेंगे तो दो हेड मिलेंगे, तो वो दोनों इसमें सपोर्ट करते हैं। तो मैं आपको बताऊँगा इसके जब हम ओपन करेंगे सिक्सटी जी एन नंबर हमें किस काम में आता है और फिफ्टी टू जी एन number हमारे किस वाले हेड के साथ में काम में आता है। इसके बाद हमें यहाँ पर लिखा हुआ है कि भैया पाँच सौ फ्लशेस, पाँच सौ फ्लशेस, ये एक बार चार्ज होने पर 500 फ्लश करेगा तो हम 500 फोटो क्लिक कर सकते हैं इस फ्लश के साथ में, फुल चार्ज के साथ में। इसके बाद इसमें बैटरी का लोगो दिया है, तो बैटरी के साथ में हम हमें मिलता है 0.1 सेकेंड और ज़ीरो पॉइंट वन एट सेकेंड। तो जब हम इसकी फ्लश को कम और ज़्यादा करते हैं, ज़्यादा हाई लेवल पर हम यूज़ करेंगे तो हमें वन पॉइंट एट सेकेंड का यह रिमेनिंग टाइम लेगा, उसके बाद ये फ्लश रेडी हो जाएगा। और जब हम इसको स्लो से स्लो स्पीड पर चलाते हैं, कम पावर पर इसको चलाते हैं, तब हमें आधे पॉइंट ज़ीरो वन सेकेंड पर यह हमारा फ्लश जो है रेडी हो जाएगा। इसके बाद इसमें वाईफाई सेक्शन, वाईफाई है जो वाईफाई से हमारा ट्रिगर से कनेक्ट हो जाएगा। इसके बाद फ्लैशेस ये लाइट है, इसके बाद में स्लेव है, स्लेव के बाद इसमें ए वी आउट भी स्विच है, ए वी से भी हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें टी टी एल मोड भी है, टी टी एल मोड पर भी हम इसे चला सकते हैं। और इसमें हाई सिंक सपोर्ट है, एक हज़ार वन क्लिक पर ये आठ आठ हज़ार तक की स्पीड यह ले लेता है और हमें फ्लश जो है फ़ोटो के साथ में हमारे कनेक्ट हो जाती है। तो आठ हज़ार की स्पीड बहुत ज़्यादा काफ़ी अच्छी है, जिसे हम डे लाइट में बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमें जो है F F E C mode भी है, इसमें प्लस माइनस का कम ज़्यादा जो मैंने बताया वही इसमें काम करेगा। इसमें मल्टी भी है और इसकी बैटरी जो है लिथियम बैटरी पैक है इसके अंदर, जो अच्छी खासी चलेगी हमें, मतलब लॉन्ग टाइम हमें सर्विस देगी। इसके बाद हमें मॉडलिंग लैंप मिलता है इसके अंदर और इसमें हमें फंक्शन भी है इसके साथ में। और ये सबसे अच्छी बात है कि अपग्रेड है। तो भैया दोस्तों ये है इसकी सारी खूबियाँ जो इसके बॉक्स पर लिखी थी। अब इसको हम अनबॉक्स कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। अनबॉक्स में देख लेते हैं हमें इसके साथ में क्या-क्या मिलता है। जब हम इसे ख़रीदते हैं तो बाई चांस हो सकता है कि आपके पास में कुछ सामान नहीं मिले या फिर कुछ कम ज़्यादा आए तो आप इसका कंप्लेन कर सकते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ इसके साथ में जो जो चीज़ें मिलती हैं। एक तो हमें बॉक्स मिला है जो गोडॉक्स कंपनी का है, बहुत अच्छी पैकिंग है इसकी। इसके साथ में हमें कुछ डायरी मिलती है जिसे आप पढ़कर इसको आसानी से समझ सकते हैं कि इसको किस तरह से यूज़ करना है और इसके हेड वगैरह जो है किस तरह से चेंज करना है। इसे बहुत सारी चीज़ें, इसको भी आपको पढ़ना चाहिए ताकि आपको इसकी सारी जानकारी मिल सके कि किस किस तरह से और यूज़ की जा सकती है। तो इसको फ़िलहाल हम साइड में रख देते हैं और इसका बॉक्स को हम ओपन करते हैं। बॉक्स ओपन करने के बाद हम सबसे पहले देखते हैं कि ये हमें पॉलीथीन में कुछ मिला है। तो पॉलीथीन में क्या है, पॉलीथीन में हमें इसका मिला है जो है ब्रैकेट है, हुड है जो इसके साथ में लगेगा। इसको हम साइड में करते हैं और इसके बाद हम ये लाइट देखते हैं। ये है हमारा गोडॉक्स का A D two hundred pro light. इसमें यहाँ पर पैकिंग खाली है। तो यह हमारा जो है बैटरी है, इस बैटरी को हम इसमें लगाएंगे। बैटरी में हमें हमें एक ग्रिप दिया हुआ है, एक गैप दिया हुआ है, जिससे हम आसानी से समझ सकते हैं कि इसको किस तरह से हम इसमें फिट करेंगे। तो बैटरी को हम इस तरह से इसमें फिट कर देंगे। बैटरी हमारा लग चुका है। हेड जो हमने लिया था इस हेड को हम यहाँ यूज़ कर लेते हैं लगाकर, बहुत आसानी से लग जाएगा इसके अंदर। ये ये हेड हमने इसमें लगा दिया है कंप्लीट। हमारा ब्रैकेट का काम भी ये कर देगा आसानी से। इस लाइट को हम यहाँ पर रख देते हैं और हम देख लेते हैं इसके साथ में हमें क्या मिलता है। एक हमें मिला है गोडॉक्स का हमें चार्जर, जो हमारी बैटरी को चार्ज करेगा।
चार्जर के साथ में हमें पावर केबल मिला है और ये जो है एक और हेड है हमारा इसके साथ में। अगर हम हेड को चेंज कर कर यूज़ करना चाहते हैं, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था, हमें 60 जी एन नंबर मिलता है और हमें 52 जी एन नंबर मिलता है। तो यह इस हेड के ऊपर काम करता है कि भैया 60 जी एन नंबर हमें जो हमारा फ्लश के साथ में लगा हुआ आया है हेड, यह वाला हेड इसमें काम करेगा और 52 जो जी एन नंबर है वो इसके साथ में काम करेगा। मतलब ये पावर होता है लाइट का हमारे, तो इसको हम चेंज भी कर सकते हैं। तो हम एक बार इसको बल्ब को भी लगा के देख लेते हैं इसमें कि इसमें किस तरह से लगेगा। इस बल्ब में भी हमें सिग्नल दिया हुआ है रेड कलर का, तो रेड कलर से रेड कलर आप मिलाकर इसके अंदर इसको बल्ब को फिट कर सकते हैं। तो ये आसानी से इसके अंदर फिट हो गया है। इसका हम अब हेड चेंज करना सीख लेते हैं। ये जो स्विच है, इस स्विच को हम प्रेस करेंगे, प्रेस किया और इस हेड को जो है हमने ऊपर की तरफ स्लेव किया तो हमारा हेड निकल गया और इस हेड को हम इसमें लगा सकते हैं इसी तरीके से। ऊपर से हमने इसको इस तरह से इसमें गैप है, ये जो है सिग्नल दिए हुए हैं इसमें, इसमें इसको फिट किया और ऊपर से नीचे की तरफ स्लाइड किया हमने, तो हमारा ये हेड भी फिट हो जाएगा। ये हेड फिट हो चुका है। अब हम इसमें देख लेते हैं हम इसकी कनेक्टिविटी हम ट्रिगर के साथ में किस तरह से कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसी हेड को लगा रहने देता हूँ और आपको इसी हेड के साथ में आपको बता देता हूँ कि किस तरह से कनेक्ट होगा। तो गोडॉक्स का x1 trigger मैंने मंगाया है, तो गोडॉक्स का x1 trigger के साथ में हमें क्या-क्या मिल रहा है वो देख लेते हैं हम। वही डायरी वगैरह है इसके साथ में, तो इसको भी आप पढ़ लीजिए कि इसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। सेम कंडीशन है, बाकी आप वीडियो देख लेंगे तो आपको एक बार में आपका कन्फ्यूजन जो है दूर हो जाएगा। गोडॉक्स का x1 trigger कुछ इस तरह का मिलता है हमें। यह है हमारा सी टाइप का, यहाँ पर आपको सी लिखा हुआ आएगा, हो सकता है यहाँ पर एन भी लिखा हुआ है और एस भी लिखा है। सी का मतलब होता है कैनन, यह कैनन कंपनी के कैमरों पर ही यूज़ होगा। और आपको निकॉन का ख़रीदना है तो एन, एन खरीदिए, एक्स वन एन ट्रिगर आएगा, और सोनी का अगर ख़रीदते हैं आप तो एक्स वन एस आएगा। तो मैंने फ़िलहाल, अ, जो है सी कंपनी का मंगाया है, मतलब सी मतलब कैनन कंपनी का मंगाया ताकि मैं कैनन पर यूज़ कर सकूँगा इसको आसानी से। ठीक है दोस्तों, दोस्तों कुछ इस तरह का x1 trigger है हमारा। अब इसको हम ऑन करते हैं यहाँ से, तो ये ऑन नहीं होता क्योंकि इसके अंदर भी एक बैटरी लगता है। तो हमें बैटरी लगाने के लिए यहाँ इसको पीछे की तरफ से ओपन करना होगा और इसमें हम देखेंगे कि हमें दो सेल यूज़ करना होंगे। तो दो सेल हम इसमें लगाएंगे तब हमारा ट्रिगर जो है ऑन हो पाएगा। तो हम इसमें अब दो सेल प्लस कर देते हैं। सेल हमें कंपनी ने नहीं दिए हैं इसके साथ में, हमें ओनली ट्रिगर ही मिला है। तो आप प्लस माइनस देख के सेल को फिट कर लीजिए। लगा दिया हमने सेल को, अब इसमें फिटिंग हो गया है। अब हम ट्रिगर को ऑन करेंगे यहाँ से स्विच से, इस तरफ जो स्विच है उस स्विच से हम ट्रिगर को ऑन कर लेंगे। ट्रिगर को ऑन किया हमने, हमारा डिस्प्ले पर हमारा नंबरिंग आ गई है। अब हम लाइट को भी ऑन करते हैं। लाइट का स्विच जो है वो यहाँ पर मिलेगा आपको पावर, इस पावर को यहाँ से आप ऑन कर लीजिए तो हमारी लाइट भी ऑन हो जाएगी। लाइट पे भी हमें नंबरिंग दिख गई है।
अब हम सबसे पहले इसको कनेक्ट करने से पहले दोस्तों हम Godox X1 trigger में पहले देख लेते हैं कौन कौन से फीचर्स हैं। इसमें हमें चैनल मिलता है, channel okay, gear, G R gear और ये मोड है। तो ये तीन स्विच हमें मिलते हैं और यह डायल मिलता है। और इसके अलावा हमें फ्रंट पे मिलता है टेस्टिंग बटन जो हमें इसकी कनेक्टिविटी बताता है। इसके अलावा इसमें कोई भी स्विचेस नहीं दिए गए हैं। इसके अलावा जो अपडेट और भी ट्रिगर आते हैं, एक्स टू ट्रिगर और एक्स प्रो ट्रिगर, उनमें ज़्यादा फीचर्स दिए हुए हैं, लेकिन वो थोड़ा चलाना आसान है। इसको चलाना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन इसमें तीन स्विच दिए हैं इसलिए इसको थोड़ा डिफिकल्टी। बाकी आप इसको मेरे तरीके से अगर यूज़ करते हैं तो बहुत आसानी से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं हमारी गोडॉक्स की लाइट में हमें क्या क्या फीचर्स दिए हैं। इसके जो सारे फीचर्स हैं यहीं पर, यहाँ बटन और डायल जो है वो यहीं पर है। तो हमें सबसे पहले यह मिलता है मोड, मोड का स्विच। इसके बाद हमें मिलता है गियर और चैनल का स्विच। इसके बाद हमें सेट मिलता है जहाँ पर हम क्लिक करके इसको ओके कर सकते हैं। और यह है मेन्यू का प्रेस और यह है वाईफाई का सेटिंग। और इसके अलावा इसमें हमें मिलता है एक और फीचर्स जो हमें लाइट बताता है। ये हम हेड चेंज करेंगे तब पता चलेगा। और यह है हमारा टेस्टिंग का स्विच जिसे हमें क्लिक करके हमें टेस्ट पता कर देते हैं। तो मैं आपको हेड चेंज करके बता देता हूँ कि इसमें बल्ब किस तरह से काम कर सकता है। ये बल्ब का जो स्विच है इसको हमको हेड को चेंज करना पड़ेगा। जब भी आप हेड चेंज करें तो एक बार आपकी लाइट को ऑफ कर लीजिएगा। फिलहाल हम इसको ऑफ कर लेते हैं और हेड चेंज कर लेते हैं। हेड को चेंज करने का वही तरीका है, प्रेस किया हमने और ऊपर की तरफ स्लाइड किया, इस हेड को हमने रख दिया और हमने ये वाला हेड जो है यूज़ किया कुछ इस तरह से। ओके, अब इसके बाद हम इसको ऑन कर लेते हैं। लाइट को हमने ऑन किया और ये जो स्विच है हमारा बल्ब वाला, इसको हमने ऑन किया तो हमारी लाइटिंग जो है लाइट इसमें चल गई। इस प्रेस, इस स्विच को मैं आपस को बंद चालू करके बता देता हूँ। तो ये बहुत अच्छी चीज़ दी हुई है इसमें लाइटिंग की कि हम हमारे कैमरे का जो है फोकस आसानी से सेट करें। अगर हम डार्क लाइट में हैं तो तब हम इस स्विच का यूज़ कर सकते हैं और हमारे जो है गोडोक्स की लाइट का और अच्छे से फ़ायदा उठा सकते हैं। यह स्विच आपको ad200pro में ही मिलेगा। ad200 जो इससे पहले पुराना ओल्ड मॉडल आता था उसमें यह स्विच नहीं मिलेगा आपको। ad200pro में आपको यह अपडेट चीज़ मिली है। दोस्तों इन दोनों को कनेक्ट करने से पहले आपको एक चीज़ को पहले यूज़ कर लेना चाहिए ताकि आपका कन्फ्यूज़न दूर हो जाए। एक हमें सी एच नाम से यहाँ स्विच मिलता है x1 trigger में, इसको आप प्रेस करके रखेंगे थोड़ा लॉन्ग टाइम तक तो आपका ट्रिगर जो है वो इस तरह से रीसेट हो जाएगा। और R E S T reset इसमें स्विच दिया हुआ है, तो मोड और सी सी एच और जी आर वाला जो स्विच है इन दोनों को आप प्रेस करके रखेंगे तो आपकी फ्लश जो है वो भी रीसेट हो जाएगी। तो कुछ इस तरह से इन दोनों को रीसेट कर लिया हमने और अब हम क्लिक करके देखते हैं हमारे ट्रिगर का, तो यह जो है फायर नहीं कर रहा है लेकिन ब्लैंक जरूर कर रहा है। तो इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए हमें पहले लाइट में सेटिंग करना होगी कि हम मोड पर जाते हैं। तो हमें मोड सबसे पहले चूज़ करना होगा कि हमें कौन से मोड पर काम करना है। तो एक होता है हमारा मैनुअल, इसमें होता है फिर मल्टी, मल्टी के बाद हमारा होता है टी टी एल मोड और हमारा होता है मैनुअल। तो फिलहाल मैं मैनुअल पर आपको सेट करके बता देता हूँ। मैनुअल जो होता है वो हमारा मैनुअल तरीके से हम कम ज़्यादा हमको लाइट को यूज़ करना है तो मैनुअल पर ही सेट करना ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैनुअल पर हमने कर लिया। इसके बाद हमें चैनल कौन सा यूज़ करना है। दोस्तों सबसे पहले हमें लाइट के अंदर हमारा जो चैनल और गियर का स्विच है इसको हमें प्रेस करके रखना है, लॉन्ग टाइम तक थोड़ा प्रेस करके रखना है। तो हमें सी एच जो है ब्लैंक करता हुआ मिलेगा। इस सी एच को हम किस नंबर पर सेट करना चाहते हैं पहले वो हमें डिसाइड करना है कि कौन से नंबर पर हम सेट करना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ अलग तरीके से बता देता हूँ, सब जिस तरह से बताते हैं उस तरफ से नहीं बताता हूँ। मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें हम पाँच नंबर पर फिक्स कर लेते हैं। पाँच नंबर पर हम चैनल को फिक्स किया, इसके बाद हमने गियर का स्विच दबा दिया। अब हमें गियर कौन सा रखना है, हमें गियर रखना है ए पर। ए हमने रख से सिलेक्ट कर लिया। अब ये का ये सेटिंग जो है हम ट्रिगर के अंदर यूज़ करेंगे। तो ट्रिगर हमने लाइट को हमने साइड में रख दिया। अब ट्रिगर को हम यूज़ करेंगे तो ट्रिगर में हमें पाँच नंबर चैनल यूज़ करना है सबसे पहले। तो हमें चैनल का जो स्विच है उसको प्रेस करके रखना है। ये हमारा चैनल जो है ब्लैंक होने लग गया एक नंबर पर। अब हमें इस पाँच नंबर करना है। तो ये जो गियर दिए रखा है इसके अंदर गियर में हमें पाँच नंबर फिक्स कर लिया। अब इसके बाद हमें ए पर काम करना है। हमारा ए हमने ले लिया और अब हम गियर पर क्लिक कर देंगे तो हमारा गियर जो है वो ब्लैंक होने लग गया। वन अपॉन एट का स्पीड हमारा आ रहा है। अब स्पीड को हम जो कम ज़्यादा करते हैं तो हमारे लाइट के अंदर भी स्पीड कम ज़्यादा हो जाता है, कुछ इस तरह से। देखिए दोस्तों, यह स्पीड का मतलब यह होता है कि दोस्तों ये वन अपॉन वन ट्वेंटी एट की स्पीड पर जब हमारा लाइट काम करेगा तो बहुत कम फायर करेगा। जैसे कि मैं क्लिक करके बता देता हूँ आपको, ये फायर हो गया है। अब इसके अलावा हम इसको वापस गियर को प्रेस करेंगे और हम इसका स्पीड कम करेंगे। तो स्पीड कम करेंगे तो इसका पावर बढ़ जाएगा। ए पर करके करना है, मैंने बी पर करके कर दिया, ये मिस्टेक हो गया हमसे। तो गियर पर हम क्लिक करेंगे, हम ए पर लाएंगे। ये जो एरो का निशान दिया हुआ है इस पर ए लिया हमने। ए लेने के बाद हमने गियर पर प्रेस किया, ब्लैंक होने लग गया। ब्लैंक होने के बाद हम जो है इसको रिंग को डायल को घुमाएंगे तो ये हमारा वन अपॉन वन पर आ गया है। वन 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 पर हमारा स्पीड जो है बहुत ज़्यादा तेज़ चलेगा, कुछ इस तरह से। तो दोस्तों इस तरह से इसकी कनेक्टिविटी हो जाती है, आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। आपको पावर ज़्यादा लग रहा है तो आप एक बार गियर को प्रेस कीजिए, ए पर आप हैं, आपको इसका पावर, इसका नंबर, नंबर बढ़ा लीजिए। नंबर जिस तरह जितना आप बढ़ाएंगे वैसे वैसे इसकी पावर जो है कम हो जाएगी। तो ये पावर में देता है आपको 128 तक का पावर कम करता है और वन अपॉन वन पर यह जो है सबसे ज़्यादा पावर देता है। तो इस तरह से आप गोडॉक्स का ट्रिगर कोर को, ट्रिगर को, लाइट को कनेक्ट कर सकते हैं। सभी लाइटिंग को इसी तरह से आप यूज़ कर कर आपको आसानी से कनेक्टिविटी मिल जाती है। और बाई चांस आप एक से ज़्यादा दो लाइट यूज़ करते हैं तो आप ए बी सी में चेंज कर लीजिए और आपके इस चैनल को जो है पाँच से अलग आप पहुंचा दीजिए। जैसे कि मैं इसको प्रेस कर देता हूँ, यहाँ पर मैंने चार कर दिया चैनल, तीन कर दिया मैंने चैनल। ओके, तीन करने के बाद अगर मैं प्रेस करता हूँ तो हमारी लाइट जो है नहीं चलती है। अब हमें यहाँ पर भी तीन करना पड़ेगा तब जाके हमारी लाइट जो है चलेगी। यहाँ पर हमने तीन कर दिया चैनल को और अब हम क्लिक क्लिक करेंगे तो हमारी लाइट जो है फायर करने लग जाएगी, कुछ इस तरह से। ठीक है दोस्तों, तो यह था हमारा आसान सा तरीका। दोस्तों ये लाइट यूज़ करने के लिए आपको एक स्टैंड अलग से ख़रीदना होगा जो कुछ इस तरह का आएगा, लेकिन इसमें आपको एक फ़ायदा मिलेगा, आपको ब्रैकेट नहीं खरीदना पड़ेगा, ब्रैकेट आपको कंपनी ने दिया हुआ है। तो इसको आप कुछ इस तरह से इस पर लगा लीजिएगा। इसको लगाने के बाद आपको एक सॉफ्ट बॉक्स भी खरीदना होगा, जो कुछ इस तरह का सॉफ्ट बॉक्स आपको मिलेगा। इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। यह भी गोडॉक्स कंपनी का ही है, इसको भी आप अलग से खरीद सकते हैं और इसका साइज़ जो है अलग-अलग तरह का आप यूज़ कर सकते हैं, क्यों अलग-अलग तरह का इसमें 80 सेंटीमीटर से 120 सेंटीमीटर तक के ओक्टा बॉक्स आते हैं। तो इस बॉक्स को आप इस तरह से कुछ ओपन कर लीजिए। छाता होता है, कुछ छाते की तरह ही ये बना गया है, बनाया गया है, लेकिन इसको कुछ उल्टे तरीके से बनाया गया है कि हम इसको जब इस लाइट के साथ में लगाएं तो कुछ उल्टे तरीके से यूज़ करें। और इसके साथ में हमें इसका क्लोथ मिला हुआ है जो कि बहुत अच्छी लाइट रिफ्लेक्ट करके देता है। तो इसमें आपको यूज़ करने से पहले मैं बता देता हूँ एक चीज़ कि आप इसके ओक्टा बॉक्स कुछ इस तरह के आते हैं जो पीछे से लाइट लगती है और फ्रंट लाइट करते हैं। तो आप वो ओक्टा बॉक्स को यूज़ कब करेंगे, तब आप नॉर्मल फ्लैश यूज़ कर रहे हैं या आप ज़्यादा हेवी पावर की लाइट यूज़ नहीं कर रहे हैं, तब आपके वो काम में आएगा, क्योंकि वो डायरेक्ट थ्रो करती है इसके अंदर आकर। और अभी हम इसको ad200pro के साथ में यूज़ कर रहे हैं तो ये अच्छी खासी पावरफुल लाइट है। तो इसको आप कुछ इस तरह से यूज़ करेंगे कि इसमें यहाँ बीच में गैप दिया हुआ है, तो इस गैप के अंदर से इसको आप ऐसे लगाएंगे। आपका जो, मैं आपको पलटा के बता देता हूँ, आपका जो ये हेड है, इसका हेड का जो स्विच है वो सामने इस तरफ होना चाहिए। तो यह टकरा कर लाइट आपके रिफ्लेक्ट इसमें आएगी, तो ज़्यादा आपकी लाइट और सॉफ्ट हो जाएगी, इसका पावरफुल ज़्यादा अच्छा है। इसमें हमें यह ब्रैकेट में ऑप्शंस दिया है कि हम इसको सॉफ्ट बॉक्स को इसके अंदर ऐसे फिट कर लेते हैं, तो ये आसानी से इसके अंदर लग जाता है और सॉफ्ट बॉक्स जो है हमारा रेडी हो जाता है। तो इसको हम थोड़ा सा हाइट दे देते हैं, यह फिक्स हो गया। इसके बाद हम इसके क्लोथ को जो है यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं इस तरह से। तो दोस्तों ये जो है हमारा बेसिक सा जो है सेटअप रेडी हो गया और लाइटिंग हमारी जो है यूज़ हो गई। अब हम ट्रिगर को यूज़ करके देखते हैं तो हमारी फ्लैश जो है ब्लैंक अच्छे से कर रही है और हमारी लाइट जो है अंदर से टकरा के आ रही है। किस तरह से टकरा के आ रही है दोस्तों कि इसके अंदर जो है हमें सिल्वर बेस का पूरा ओक्टा बॉक्स जो है बना हुआ है। यहाँ पर लाइट जाएगी पावरफुल और फिर टकरा के आएगी, तो लाइट जो हमारे सब्जेक्ट के ऊपर गिरेगी वो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। तो कुछ इस तरह से आप लाइट को यूज़ करेंगे ज़्यादा अच्छी क्वालिटी देगा। और बाई चांस आपको फिर भी कुछ कंफ्यूजन लगता है कि लाइट कुछ अलग तरह की आ रही है, तो आप हेड को चेंज कर सकते हैं। इस हेड के साथ में भी सॉफ्ट बॉक्स जो है बहुत अच्छे से काम करेगा। और ये जो हेड का काम होता है वो जो होता है तब ये फैल के देगा, क्योंकि इसमें बल्ब जो लगा वो फैल के लाइट देगा और उसमें जो हेड लगा वो फ्रंट पे लाइट जब देना होती है आपको तब फ्रंट पे लाइट देगा और डायरेक्ट थ्रो मारेगा। ये लाइट जो हमें फैल के देता है और वो लाइट जो हमें थ्रो करके देता है। तो अभी हमको इसको फैलाने के लिए इसमें उल्टा हमने गोडॉक्स को लाइट को लगाया है जो हमें फैल के सामने की तरफ रिफ्लेक्ट देगा, तो हमारे सब्जेक्ट के ऊपर सॉफ्ट लाइट आएगी। तो आप हेड चेंज करके भी देखिएगा, आपको क्वालिटी का फ़र्क हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो दोस्तों अब बारी आती है कि यह हमारी लाइटिंग और ये सेटअप जो है हमें कितने का पड़ा है। तो हमें गोडॉक्स का x1 trigger जो है लगभग लगभग समथिंग टू फोर डबल का पड़ा है, जो कि लगभग चौबीस सौ रुपये होते हैं, पच्चीस सौ रुपये के लगभग यह मिल सकता है आपको। अलग अलग सिटी में अलग अलग कंट्री में ये थोड़ा सा रेट का डिफरेंट थोड़ा आता है, तो आप इसको लगभग लगभग पच्चीस सौ रुपये के समथिंग में कहीं से भी खरीद सकते हैं। इसके अलावा जो है हमारा लाइट, हमारा गोडॉक्स का जो लाइट है लगभग लगभग पच्चीस हज़ार रुपये के समथिंग का रेट इसका भी है। पच्चीस सौ रुपये हमारा ट्रिगर का, पच्चीस हज़ार रुपये हमारे लाइट का ट्रिगर, हमारे लाइट का सेटअप है। और उसके अलावा आपको ये सॉफ्ट बॉक्स जो ख़रीदना पड़ेगा वो अलग अलग वेरिएशन में मिलेंगे, जैसा कि मैंने बताया eighty centimetre, eighty five centimetre, ninety centimetre, ninety five centimetre, इनमें सौ सौ रुपये का लगभग लगभग डिफरेंट है। तो चौदह सौ रुपये से लेके आपको अट्ठारह सौ रुपये तक के यह इस टाइप का सॉफ्ट बॉक्स गोडॉक्स का मिल जाएगा आसानी से। और आप इसमें स्टैंड जो है किसी भी तरह की यूज़ कर सकते हैं। स्टैंड आपको छः सौ रुपये से लेकर चौदह सौ रुपये तक का स्टैंड आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा आपको कोई भी अलग अदर ऑप्शंस जो है अलग खर्चा नहीं करना पड़ेगा और आपका लाइट सेटअप जो है आसानी से रेडी हो जाएगा। और आप कहीं भी आउटडोर में इस लाइट को ले जाकर 500 क्लिक, 500 फोटोज़ आसानी से क्लिक कर सकेंगे और आप आपके कस्टमर को जो है डे लाइट में बहुत ज़्यादा अच्छी फ्लश फोटोग्राफी दे पाएंगे। इसमें आपको बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी वेरिएशन में, और आप जब आउटडोर में जाते हैं तो बैक लाइट का कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। मतलब कि कई बार ऐसा होता है कि जब हम फोटो क्लिक करते हैं तो हमें लगता है कि यार पीछे बैक लाइट बहुत ज़्यादा आ रही है, फोटो हम कवर नहीं कर पाएंगे। तो इसकी सहायता से आप हाई सिंग सपोर्ट की सहायता से इसकी आप बैक लाइट को भी कवर करके अच्छा सा फोटो क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों यह था हमारा ad200pro का Godox X1 trigger के साथ में कनेक्टिंग और यूज के हम इसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं लाइट कम ज़्यादा कर कर। अगले नेक्स्ट आने वाले वीडियो में हम इसको लाइव एक्सपेरिमेंट के साथ में आउटडोर फोटोशूट पर यूज़ करेंगे और आपके साथ में मैं वो वीडियो भी शेयर करूँगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहे नए नए Photography Tips के साथ में। फिर मिलते रहेंगे हम, तब तक के लिए गुड डे।